गाइस हम लोगों ने अपने पिछले वीडियो में यहाँ पे अपने प्रोजेक्ट में रेस्पॉन्सिव साइड बार को क्रिएट कर लिया था। आपको मैं यहाँ पे दिखा दूँ, ये हम लोगों ने क्रिएट किया था। अब हमें क्या करना है बेसिकली, अब हमें बेसिकली इन सारे ऑप्शंस पे काम करना है। होम पे आपका बेसिकली वेलकम पेज ओपन करना है, व्यू कॉन्टैक्ट्स में जितने भी कॉन्टैक्ट्स हैं उनको दिखाने हैं, वहाँ से वो उन कॉन्टैक्ट को सेलेक्ट करके उनकी पूरी इन्फॉर्मेशन को देख सकता है, डिलीट कर सकता है, एडिट कर सकता है। एंड ऐड कॉन्टैक्ट में अगर बंदा चाहता है कोई नया कॉन्टैक्ट ऐड कर दे तो उसको भी वो ऐड कर सके। प्रोफाइल में उसे अपनी प्रोफाइल दिखे, एडिट कर सके। सेटिंग्स में सेटिंग में पासवर्ड चेंज वगैरह का ऑप्शन आप दे सकते हो। एंड लॉगआउट पे तो फाइनली लॉगआउट हो ही जाएगा। स्लैश आपको स्लैश यहाँ पे लॉगआउट पे सिर्फ रीडायरेक्ट करना है, मतलब एक्शन देना है, दैट्स इट. तो लॉगआउट कंप्लीट कर लेंगे, कोई दिक्कत। इस वीडियो में हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं ऐड कॉन्टैक्ट। ऐड कॉन्टैक्ट वाला ऑप्शन कंप्लीट करेंगे। बेसिकली हम ऐड ऐड कॉन्टैक्ट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे एक फॉर्म ओपन होगा और कॉन्टैक्ट के सारी इन्फॉर्मेशन विद इमेज इमेज सब कुछ यहाँ पे वो डाल देगा। एंड जब यहाँ पे ऐड पे क्लिक करेगा तो सिंपली हम लोग को अपने डेटाबेस में वो चीज़ ऐड करनी है। और गाइज अगर मैं आपको बताऊं, आप अगर यहाँ तक प्रोजेक्ट का फॉलो अप कर लिए हो तो अभी आपने बहुत सारी चीज़ें सीख ली होंगी। एक्चुअली Spring Boot क्या होता है, रियल टाइम में प्रोजेक्ट्स को कैसे बनाते हैं, ये सब चीज़ आपने सीख ली होगी। क्योंकि मेन सीखना यही होता है। आप थ्योरी कितनी भी कंप्लीट कर लो, लेकिन अगर आपने प्रोजेक्ट बनाना नहीं सीखा, आप खुद सोचो आप कोई प्लेसमेंट के लिए काम कर रहे हो, प्रिपरेशन कर रहे हो, अगर आपने चीज़ें तो सब पढ़ ली लेकिन प्रिपरेशन के किसी कंपनी के लिए आप बैठे ही नहीं तो उसका कोई फ़ायदा ही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे भी है, अगर आप सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट जाना चाह रहे हो, आप जावा वगैरह सीख रहे हो, सो आपको प्रोजेक्ट्स बनाने आनी चाहिए। और इसमें मैंने आपको बहुत सारी चीज़ सिखा दी, स्प्रिंग सिक्योरिटी से लॉग इन लॉग आउट सब कुछ सिखा दिया। तो बिना किसी टाइम को वेस्ट किए हुए ये सारी चीज़ें ना बात करके वो मैं किसी अलग वीडियो में बात करूँगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें मैं ना बात करते हुए आ जाते हैं अपने ऐड कॉन्टैक्ट्स पे। तो एक बार मैं आपको दिखा दूं, मेरा जो पुराना पुराना प्रोजेक्ट है, यहाँ पे हम लोग बेसिकली ये वाला बनाने वाले हैं। ऐड कॉन्टैक्ट्स पे क्लिक करेंगे, ये हमारा फॉर्म ओपन होगा। ये बेसिकली हमारी कॉन्टैक्ट्स की इन्फॉर्मेशन है जो डेटाबेस में हमें चाहिए, वो सारी इन्फॉर्मेशन हम यहाँ पे दे देंगे। देने के बाद यहाँ पे बेसिकली एक हमारे डिस्क्रिप्शन की फील्ड होगी, इसमें आप जो चाहो लिख सकते हो, इवन यहीं से फॉर्मेटिंग वगैरह भी आप कर सकते हो, ठीक है, सब कुछ कर सकते हो। एंड यहाँ पे आप एक फोटो चूज कर सकते हो एंड सिंपली ऐड पे क्लिक करोगे, आपका कॉन्टैक्ट ऐड हो जाएगा। देन यहाँ पे शो करोगे। तो फिलहाल अभी हम ऐड कॉन्टैक्ट वाला बनाने वाले हैं। सबसे पहला मेन मोटिव क्या है, इस फॉर्म को क्रिएट करना। तो ये पुराना प्रोजेक्ट है, इसको हम बंद कर देते हैं, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग बनाते हैं अपना, सबसे पहले एक एक बनाते हैं कंट्रोलर, हैंडलर बनाते हैं, जो बेसिकली हम जब क्लिक करेंगे ऐड कॉन्टैक्ट पे उस समय चलेगा। तो सिंपली आप आ जाओगे अपने यहाँ पे प्रोजेक्ट में और यहाँ पे अपने कंट्रोलर में, तो बेसिकली मैं यूज़ करने वाला हूँ कंट्रोलर में, कंट्रोलर को ओपन कर लो और यहाँ पे हम यूज़ करेंगे यूज़र कंट्रोलर और यहाँ पे सिंपली हम लोग काम करने वाले हैं। तो बेसिकली आप बंद इसको क्या करो, अभी तो फिलहाल इसको रहने दो। यहाँ पे थोड़ा सा चेंजेस करना है, मैं बताऊंगा क्या चेंजेस करना है। ये बेसिकली हमारा इंडेक्स वाला कंट्रोलर था एंड यहाँ पे मैं बनाऊंगा यहाँ पे ऐड या open open add form कंट्रोलर, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली ये जो हैंडलर है, कंट्रोल लिखना सही नहीं होगा, कंट्रोलर तो पूरे क्लास को कहते हैं, इसको हम लोग हैंडलर बोल देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली ये जो हैंडलर मैं बनाने जा रहा हूँ वो बेसिकली हमारे फॉर्म को ओपन करेगा, ठीक है। तो हम बना लेते हैं पब्लिक और व्यू का नाम रिटर्न कर देंगे, और यहाँ पे होगा open add contact form, contact form, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे बेसिकली मैंने यहाँ पे कैमल केस नाम यूज़ किया है, तो कोई दिक्कत नहीं। और रिटर्न कर देते हैं एक व्यू जो हम अभी बनाएंगे, नाम आप कुछ भी दे दो, यहाँ पे add underscore contact underscore form भी दे सकते हो या ऐड कॉन्टैक्ट दे सकते हो, आपकी मर्जी। तो बेसिकली हमें ये एच टी एम एल पेज चाहिए, और ये एच टी एम एल मैं रखूँगा कहाँ, नॉर्मल के अंदर। तो बेसिकली हमें यहाँ पे नॉर्मल स्लैश देना होगा, आई थिंक आप समझ गए होगे, ठीक है। तो नॉर्मल के अंदर हमें ऐड contact form बनाना पड़ेगा अभी, तो वो चीज़ अभी बना लेंगे। सबसे पहले यहाँ पे मैपिंग दे देते हैं हम लोग, तो ये मुझे फायर करना है, रिक्वेस्ट मैपिंग लिख दो चाहे गेट मैपिंग, क्योंकि हमें मेथड गेट पे चलाना है इसे, तो मैं गेट मैपिंग लिख दूंगा। और मुझे ये चलाना है स्लैश ऐड डैश कॉन्टैक्ट पे, कॉन्टैक्ट। अब यहाँ पे आप स्पेस नहीं यूज़ करोगे, आप चाहे अंडरस्कोर यूज़ कर लो, चाहे आप यहाँ पे डैश हाइफन यूज़ कर लो। मैंने यहाँ पे हाइफन यूज़ किया। तो जब भी आप <coughs> फायर करोगे यूज़र स्लैश ऐड कॉन्टैक्ट, उस केस में आपको ये वाला फॉर्म दिख जाएगा। अब इसके लिए यहाँ पे कुछ चीज़ें हमें भेजनी भी हैं, तो भेजने के लिए मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा और इसके बाद मॉडल यूज़ करूँगा, मॉडल, ठीक है, मॉडल यूज़ करूँगा। अब क्या क्या भेजूंगा, सबसे पहले चीज़ मैं भेजूंगा मॉडल डॉट ऐड एट्रीब्यूट, और मैं भेजूंगा यहाँ से टाइटल, अपना पेज का टाइटल भेजूंगा, ऑब्वियसली बात है। तो मैं लिखूंगा टाइटल और टाइटल लिख दूंगा ऐड कॉन्टैक्ट, ठीक है, ऐड कॉन्टैक्ट टाइटल जाएगा। और साथ ही साथ में हमें यूज़र भी भेजना होगा यहाँ से, ऑब्वियसली बात है, हम यूज़र को दिखाएंगे ना यहाँ पे, यूज़र को कहाँ पे दिखाएंगे, ये देखो यूज़र का डेटा यहाँ पे दिख रहा है राम सिंह। हालांकि बाद में प्रोफाइल दिखा दो या जो भी दिखाओगे तो आपको यूज़र भी भेजना होगा। तो अगर आपको यूज़र भेजना है तो आप क्या करो, आप या तो ये वाला कोड फिर से लिख दो, आप यहाँ पे प्रिंसिपल ले लो और ये चीज़ लिख दो, या एक काम कर सकते हैं, इस क्लास के अंदर जितने भी हैंडलर होंगे सब में यूज़र ऐड करने के लिए एक अलग से मेथड ही बना देते हैं, ठीक है। सो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ पब्लिक वॉइड और यहाँ पे लिखता हूँ add common data, add common data, ठीक है, <coughs> ऐड कॉमन डेटा नाम से एक मेथड बन गया। सो ठीक है, ऐड कॉमन डेटा एक मेथड बन गया। ये मेथड हर बार चलेगा, ठीक है। हर बार चलाने के लिए यहाँ पे मैं यूज़ कर लूँगा मॉडल एट्रीब्यूट का, किसका, मॉडल एट्रीब्यूट का यूज़ कर लूँगा, ठीक है। सो आप यहाँ पे यूज़ कर लीजिए मॉडल एट्रीब्यूट, तो यहाँ पे ऊपर आ जाइए, लिख दीजिए मॉडल एट्रीब्यूट। अब ये हर बार चल जाएगा, इंडेक्स के लिए भी चल जाएगा और ऐड कॉन्टैक्ट्स के लिए भी चल जाएगा और जितने भी हैंडलर होंगे सबके लिए चल जाएगा। तो इसके अंदर मैं क्या करूँगा, इसके अंदर आपको कुछ नहीं करना है, इसके अंदर आप दो चीज़ ले लो, मॉडल ले लो। सो मैं यहाँ पे लिख दूंगा मॉडल एम एंड आप प्रिंसिपल ले लो, प्रिंसिपल प्रिंसिपल, ठीक है, आप प्रिंसिपल प्रिंसिपल ले लो। और जो चीज़ आपने यहाँ पे निकाला था ना यूज़र, आप देखो आपने यूज़र निकाला था, फिर प्रिंट किया था एंड रिपोजिटरी से निकाला था एंड देन प्रिंट किया था, देन मॉडल में ऐड किया था। ये जो काम है ना यहाँ से लेके यहाँ तक का, ये काम आप ऊपर वाले में कर दो।
इसमें कर दो। इससे होगा क्या, ये जो ऐड कॉमन डेटा है ये हर बार चल जाएगा, इंडेक्स के लिए भी चल जाएगा, इसके लिए भी चल जाएगा, और इसके लिए अगर चल जाएगा तो ऑब्वियसली बात क्या आ जाएगा, यहाँ पे भी मॉडल अपने आप से यूज़र आ जाएगा आपके मॉडल में, इसके लिए भी और इसके लिए भी। I think आप समझ गए होंगे। तो उसको थोड़ा स्पेस दे करके रखते हैं, स्पेस दे करके रखते हैं, ठीक है, स्पेस दे करके रखते हैं। अब देखो यहाँ पे कोई एरर आ रहा है, तो बेसिकली यहाँ हमने एम यूज़ किया, यहाँ हमने मॉडल यूज़ किया, सो आप यहाँ पे मॉडल यूज़ कर लो, मॉडल यूज़ कर लो, ठीक है। सो अब दिक्कत नहीं है। सो बेसिकली अब जो हर एक हैंडलर के लिए काम करना है वो आप इसके अंदर कर दोगे तो वो इंडेक्स के लिए भी हो जाएगा एंड आपके इसके लिए भी हो जाएगा। तो बेसिकली हमने यहाँ पे कॉमन ऐड कॉमन डेटा में सिर्फ यूज़र निकाला है जो कि लॉग्ड इन है, और वो लॉग्ड इन यूज़र आपके मॉडल में चला जाएगा। किसके लिए? वो सबके लिए चला जाएगा, इंडेक्स के लिए भी चला जाएगा एंड इसके लिए भी चला जाएगा। तो जब भी आप इस क्लास के अंदर कोई हैंडल लिखोगे तो ये ऐड कॉमन डेटा अपने आप से चल जाएगा। ये चीज़ मैंने आपको समझाई थी कहाँ पे, ये चीज़ मैंने आपको समझाई थी जब मैंने यहाँ पे स्प्रिंग एमवीसी, स्प्रिंग एमवीसी का मैंने बताया था। हाँ, स्प्रिंग एमवीसी जब मैं सिखा रहा था तब बनाया था। आप कंफ्यूज ना हो, आप कंफ्यूज ना हो, यहाँ पे कमेंट लगा के आप लिख दो। ये है बेसिकली होम डैशबोर्ड का होम है, तो मैं लिख देता हूँ dashboard home, dashboard home and ऊपर चलते हैं और इसमें लिख देते हैं method for adding common data to response, method for adding common data to response, ठीक है। I think समझ गए होंगे, नीचे आ जाते हैं, ठीक है। अब बेसिकली टाइटल भी मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया ऐड कॉन्टैक्ट का, और यूज़र अपने आप से यहाँ से ऐड हो गया। और बेसिकली मैं यहाँ पे मॉडल में एक चीज़ और ऐड करूँगा, मॉडल डॉट ऐड एट्रीब्यूट, और मैं यहाँ पे ऐड करूँगा कॉन्टैक्ट, और कॉन्टैक्ट का बेसिकली ब्लैंक ऑब्जेक्ट ऐड करने वाला हूँ, न्यू न्यू कॉन्टैक्ट। सो मैं new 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 contact, contact object होगा मेरे पास, क्लास बना के रखा था हम लोगों ने, हाँ ठीक है, com dot smart dot entities dot contact, perfect, that's it. तो ये वाला ऑब्जेक्ट आपको मिल जाएगा, ठीक है, ये वाला ऑब्जेक्ट आपको व्यू में मिल जाएगा, उसको आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। सो अब इसके लिए मुझे बनाना क्या है, नॉर्मल के अंदर अपना Add contact form बनाना है। तो सिंपली हम लोग आ जाते हैं नॉर्मल पे, राइट क्लिक करते हैं, न्यू पे चलते हैं एंड यहाँ पे एच टी एम एल फाइल कहीं भी होगी, नहीं मिल रही तो आप अदर पे क्लिक कर लो, एंड बाय अदर पे क्लिक करने के बाद आप सिंपली एच टी एम एल file यहाँ पे मिल जाएगी, नहीं तो आप यहाँ पे सर्च भी कर सकते हो। थोड़ा सा तो दिमाग आप लगाओगे लगाओगे, ठीक है। सो यहाँ पे सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक कर लेंगे, नाम दे देंगे add underscore contact underscore form. अब आपको देखो कुछ चीज़ें ध्यान रखनी है, ध्यान ये रखनी है जो आपने यहाँ पे नाम लिखा अंडरस्कोर यहाँ लगाया तो यहाँ पे भी अंडरस्कोर लगाना है। आप ऐसा मत भूल जाओ कि यहाँ पे डैश लगा दोगे, <laughs> यहाँ पे ये लगा दोगे। भैया आप पिज़्ज़ा ऑर्डर करोगे तो पिज़्ज़ा ही लोगे ना, ऐसा थोड़ी ना होगा आप पिज़्ज़ा ऑर्डर करोगे बर्गर ले रहे हो, तो ये चीज़ें गलत हो जाएंगी, ठीक है। जो नाम आपने यहाँ लिखा वही नाम आप यहाँ लिखिए और सिंपली पेस्ट कर दीजिए। अब साथ ही साथ में यूज़र डैशबोर्ड पे आइए, तो डैश पर डैशबोर्ड का कंटेंट यहाँ से कॉपी करिए एंड कॉपी करने के बाद सिंपली आप अपनी Add Contact Form में आइए और यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए।
ये बेसिकली इसीलिए मैंने पेश कर दिया क्योंकि ये क्या करेगा, ये इनहेरिट कर लेगा आपके नॉर्मल के अंदर जो बेस डॉट एच है उसके अंदर का जो लेआउट आपने दिया उसको इनहेरिट कर लेगा और इस सेक्शन को उसके अंदर डाल देगा। तो बाकी का पूरा का पूरा कंटेंट आपका बेस का होगा, नॉर्मल के अंदर जो बेस है यहाँ पे, और ये जो सेक्शन जो है वो आपके बेस के इस कॉन्टैक्ट यहाँ पे चला जाएगा, यहाँ पे चला जाएगा। तो जो आप यहाँ पे लिखोगे आपने किसके अंदर, जो आप इस सेक्शन के अंदर लिखोगे, इस सेक्शन के अंदर, वो ऑब्वियसली बात आपको बेस के अंदर मिले, तो आपको ध्यान, इतना ध्यान देने की जरूरत नहीं। हालांकि अगर आप सीरीज फॉलो कर रहे हो तो आपको पता है, एक बार नहीं सीरीज फॉलो किया डायरेक्ट इस वीडियो को देख रहे हो तो मैं रिकमेंड करूंगा आप जाओ और पहले इन सीरीज को, इस सीरीज को देखो, लेकिन मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा यहाँ पे देखते हैं क्या अभी तक हम लोग कहाँ पे पहुँचे कहाँ पे नहीं पहुँचे। तो बेसिकली हमारा ये तो परफेक्ट है और यहाँ पे हम लोग ऐड contact form में लिख देते हैं this is contact form, लिख देते हैं ऐड कॉन्टैक्ट, ऐड कॉन्टैक्ट, ठीक है, परफेक्ट है। और यहाँ पे एच टी एम एल को हम लोग बंद कर देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे यूजर कंट्रोलर में आ जाते हैं, देखते हैं कोई एरर दिखा रहा है, क्या एरर दिखा रहा है। ये बेसिकली आई थिंक गलत इंपोर्ट हो गया, हाँ ये गलत इंपोर्ट हो गया तो इसको हम लोग हटा देंगे, दैट्स इट, परफेक्ट है। सो अब मेरा ऐड contact form दिखेगा और ऐड कॉन्टैक्ट्स वाला ऑप्शन भी दिखेगा। अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ और हम लोग यहाँ पे आते हैं, एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं एंड देन हम लोग लॉगिन कर लेते हैं। हालांकि <coughs> ये बार बार आ, आपका लॉग आउट हो जाएगा। अब यहाँ पे अगर मैं इंडेक्स की जब फायर करता हूँ ऐड डैश कॉन्टैक्ट, तो आप देखोगे यहाँ पे ऐड कॉन्टैक्ट आ गया। अब हम चाहते हैं कि जब भैया ऐड कॉन्टैक्ट पे क्लिक करें देन हमारा ये ऐड कॉन्टैक्ट आ जाए, तो बहुत आसान है, आप सिंपली आ जाओगे यहाँ पे और अपने base dot H T M L में, ये base dot H T M L जो है वो आपके नॉर्मल के अंदर का है, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। आप ऊपर आ जाइए जहाँ पे आपने बनाया था अपना साइड बार, ये रहा साइड बार, यहाँ पे आपका जहाँ पे ऐड कॉन्टैक्ट है, सिंपली आप ऐड कॉन्टैक्ट के एच में यहाँ पे सिंपली एक नया एच लगा देते हैं, T H colon T H colon H ref and H ref के अंदर सिंपली हम लोग लिखेंगे at the rate, at the rate के अंदर हम लोग फायर करेंगे user slash add dash contact, that's it, save कर देंगे, ठीक है। लॉगआउट का भी हम लोग कर लेते हैं, तो लॉगआउट में हम सिंपली लिखेंगे T H colon H ref, H ref and H ref के अंदर हम लोग लिखेंगे at the rate not hash at the rate, और एट द रेट में हम सिंपली फायर अप करेंगे लॉग आउट, ठीक है, सेव कर देंगे। तो बेसिकली जैसे ही आप यहाँ पे ऐड कॉन्टैक्ट पे आप फायर अप करोगे, ठीक है, तो ऑब्वियसली बात कौन सा यूआरएल फायर हो जाएगा, ये यूजर स्लैश ऐड कॉन्टैक्ट अपने आप फायर हो जाएगा। और जैसे ही ये फायर होगा ऑब्वियसली बात है आपका ये कंट्रोलर यहाँ पे एग्जीक्यूट हो जाएगा। कौन सा कंट्रोलर एग्जीक्यूट हो जाएगा, ये वाला। ये क्या करेगा, सबसे पहले यूजर जो जाएगा वो आपके उसमें जाएगा मॉडल में, एंड देन आपका टाइटल मॉडल में जाएगा, एंड देन आपका कॉन्टैक्ट जाएगा, एंड देन आपका ऐड contact form दिख जाएगा। जो डेटा वहाँ पे आपने शो किया होगा वो सारा सारा दिख जाएगा, ठीक है। सो आई थिंक आ जाते हैं और एक बार हम लोग रिफ्रेश मारते हैं, ठीक है। सो अब हम लोग क्या करते हैं, हम आपको इंडेक्स पे ले चलते हैं सबसे पहले। सो हम लोग इंडेक्स पे आ जाते हैं स्लैश इंडेक्स, परफेक्ट है। और ऐड कॉन्टैक्ट पे आप क्लिक करके जा सकते हो, देखो ऐड कॉन्टैक्ट पे जा सकते हो, जा सकते हो। लॉग आउट पे क्लिक करके आप लॉग आउट कर सकते हो। तो I think एकदम परफेक्टली सब कुछ हो रहा है, परफेक्ट है। यहाँ पे ऐड कॉन्टैक्ट क्लिक करके ऐड कॉन्टैक्ट पे जा सकते हो। होम का भी हम लोग सही कर देते हैं, होम का भी हम लोग सही कर देते हैं। तो हम लोग अपने पेज पे आते हैं और होम पे simply slash user slash index fire up करना है। तो होम पे सिंपली हम यहाँ पे आएंगे एंड लिखेंगे href colon T H colon href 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 href, और यहाँ पे हम लोग एट the rate लिखेंगे एंड होम, जो यूज़र का होम है वो क्या है, यूज़र स्लैश इंडेक्स, ठीक है। तो <coughs> जैसा ही <coughs> तो जैसे ही आप यहाँ पे होम पे फायर करोगे, यहाँ पे यूज़र स्लैश इंडेक्स पे अपने आप से फायर हो जाएगा। देखिएगा मैं रिफ्रेश मारता हूँ, आप होम पे आ जाओगे एंड ऐड कॉन्टैक्ट पे क्लिक करके आप ऐड कॉन्टैक्ट पे चले जाओगे और यहाँ पे टाइटल भी आप चेंज हो जाएगा। देखो होम पे आओगे तो यहाँ पे कुछ नहीं दिख रहा, हालांकि टाइटल आप रख सकते हो। ऐड कॉन्टैक्ट पे क्लिक करोगे तो आप देखो ऐड कॉन्टैक्ट आएगा, बाकी सब कुछ सेम है। बदल क्या रहा है, बदल सिर्फ इतना रहा है, ठीक है। तो आप होम पे भी क्या कर सकते हो, यहाँ पे टाइटल सेट कर सकते हो, ये टाइटल वाली चीज़ कॉपी कर लो एंड होम पे हम लोग यहाँ पे इंडेक्स पे आप यहाँ पे यूज़र डैशबोर्ड लिख दो, ठीक है, यूज़र डैशबोर्ड, या आप नाम भी देख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, नाम भी लिख सकते हो, बट यहाँ पे यूज़र डैशबोर्ड लिख दो, यूज़र डैशबोर्ड, ठीक है। तो अब यहाँ पे आपका यूज़र डैशबोर्ड भी आ जाएगा, ठीक है। सो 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 आप देखोगे यहाँ पे यूज़र डैशबोर्ड है, कोई दिक्कत नहीं, और यहाँ पे ऐड कॉन्टैक्ट है। अब यहाँ पे बेसिकली हमें फॉर्म बनाना है, तो हम चलते हैं और फॉर्म को क्रिएट कर लेते हैं, ठीक है। अब फॉर्म बेसिकली आप फॉर्म बनाना बहुत ईजी है, मतलब I think सबसे ज़्यादा ईजी है। सबसे पहले आपका ये चैलेंज है, आप वीडियो को यहीं पे पॉज कर दो एंड then आप फॉर्म को क्रिएट करो। फील्ड्स कौन कौन सी रखनी है, फील्ड्स वही सब रखनी है जो अपने अकॉर्डिंग आपने डिसाइड किया था। अब बहुत लोग कंफ्यूज होंगे कौन कौन सी फील्ड रखेंगे, तो बेसिकली आपने जो डेटाबेस में फील्ड रखी थी वही फील्ड्स आपको लेनी है, और जो डेटाबेस में फील्ड है वही हमारे एंटिटी में फील्ड होंगी। तो आप यहाँ पे आके देख लो एंटिटीज़ में, एंटिटीज़ में आपका कॉन्टैक्ट देख लो, कॉन्टैक्ट में क्या क्या होगा। कॉन्टैक्ट में आपका एक आईडी होगा। अब आईडी आपको ध्यान नहीं देनी, इसकी फील्ड नहीं बनानी अलग से, क्यों? क्योंकि ये ऑटो जनरेटेड है, इसका जनरेशन टाइप क्या है, ऑटो है, ये ऑटोमेटिक इंक्रीमेंट होगा, परफेक्ट है। उसके बाद नेम है आपका, तो नेम के लिए एक बना लेंगे, एक सेकंड नेम के लिए बना लेंगे, एक वर्क के लिए बना लेंगे, आप क्या काम करते हो, एक ईमेल, एक फ़ोन और एक इमेज के लिए फील्ड बना लेंगे और एक डिस्क्रिप्शन के लिए फील्ड बना लेंगे। तो हमें बेसिकली एक दो तीन चार पाँच छः सात फील्ड्स बस चाहिए होंगे, ठीक है। चलते हैं अब सात फील्ड बनाने के लिए सिंपली सबसे पहले जिसको नहीं पता उसको मैं बता दूं कि आप डॉक्यूमेंटेशन जाओगे फॉर्म में, तो हम लोग यूज़ करें bootstrap, तो आप यहाँ पे एक बार bootstrap फॉर्म्स को सर्च कर लोगे गूगल पे एंड then जाके एक बार पढ़ोगे, ठीक है। आप थोड़ा सा टाइम दोगे अपने आपको, ये सारे फील्ड्स बनानी है तो आप अपने हिसाब से टाइम दोगे एंड then fields कैसे बनाते हैं ये सब चीज़ आप ध्यान से करोगे, ठीक है। यहाँ देखो इतने बड़े बड़े आप फॉर्म बना सकते हो, ठीक है। हम फटाफट बना लेते हैं फॉर्म को, हालांकि फटाफट क्या मतलब बनाना तो हमें वैसे ही पड़ेगा, ठीक है। तो हम लोग आ जाते हैं और यहाँ पे अगर आप बना चुके हो तो उसको मत देखो, कोई दिक्कत नहीं। सेक्शन के अंदर हम यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे बनाना स्टार्ट करते हैं, तो हम इसको फुल स्क्रीन पे कर लेंगे और फुल स्क्रीन पे हो गया, कोई दिक्कत नहीं। अब अगर फुल स्क्रीन पे हो गया तो आप सिंपली कैसे स्टार्ट करना चाह रहे हो टोटली आप पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो हम यहाँ पे सिंपली सबसे पहले लेंगे कार्ड एंड कार्ड की एक बॉडी लेंगे, ठीक है, कार्ड की बॉडी। तो हम लिखेंगे डिव डैश कार्ड, सबसे पहले एक कार्ड बनाते हैं एंड then हम लोग कार्ड बन गया। कार्ड में सिंपली हम लोग एक डिव कार्ड बॉडी बना लेते हैं, <coughs> ठीक है। एंड then हम लोग एक एच वन लिख लेते हैं और एच वन पे क्लास देते हैं टेक्स्ट सेंटर, जिसे ये सेंटर पे चला जाएगा हमारा टेक्स्ट। तो हम यहाँ पे बस एक सेकेंड हम लोग यहाँ पे ले देते हैं टेक्स्ट डैश सेंटर और यहाँ पे हम लोग देते हैं ऐड कॉन्टैक्ट, कॉन्टैक्ट, परफेक्ट, ठीक है। उसके बाद हम लोग एक डिव लेते हैं, इसके बाद हम लोग एक डिव लेते हैं जिसका क्लास रखेंगे, मैं कंटेनर फ्लूइड लूँगा, कंटेनर फ्लूइड, ठीक है। आप चाहो तो मार्जिन भी दे दो, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ मैं मार्जिन टॉप दे सकता हूँ, मार्जिन टॉप दे देता हूँ, मार्जिन टॉप देता हूँ वन। अब <coughs> यहाँ पे आप रो वगैरह यूज़ कर सकते हो, मैं ग्रिड्स यूज़ करूँगा तो अब ऐसी बात मैं एक रो बना लूँगा डिफ, और डिफ के बाद सिंपली मैं यूज़ करूँगा डिफ एंड इसकी क्लास दे दूँगा कॉलम एम डी टेन, तो बारह में से मैं टेन ग्रिड दे रहा हूँ। साथ ही साथ मैं यहाँ पे ऑफसेट लगाऊंगा एम डी वन का, तो बेसिकली टेन ग्रिड ही ले लेगा और एक ग्रिड लेफ्ट से छोड़ देगा, एक ग्रिड राइट से छोड़ देगा। अगर आप bootstrap आती है आपको तो आप चीज़ें समझ गए होंगे मैं क्या कहने का ट्राई कर रहा हूँ। एंड then इसके अंदर हम बेसिकली अपना फॉर्म को मैं क्रिएट कर दूंगा, लिखूंगा फॉर्म टैग, ठीक है। तो यहाँ पे फॉर्म क्रिएट हो गया। अब फॉर्म के अंदर मैं क्या करूँगा, आपको यहाँ पे एक्शन वगैरह देना है तो आप बहुत ध्यान से चीज़ें दीजिएगा, ठीक है। मैं यहाँ पे ट्राई मारता हूँ। सबसे पहले एक्शन, सबसे पहले मैं लिखता हूँ टी एच कोलन ऑब्जेक्ट। तो बेसिकली यहाँ पे एक वेरिएबल दे रहा हूँ, जो वेरिएबल मैंने उधर भेजा था, अभी मैं आपको दिखाता हूँ कॉन्टैक्ट। तो बेसिकली हमने यहाँ पे यूज़र डिटेल से आप देखोगे, सॉरी यूज़र कंट्रोलर से यहाँ पे एक वेरिएबल भेजा था कॉन्टैक्ट, जिसके अंदर आपका ब्लैंक ऑब्जेक्ट है, तो वो ऑब्जेक्ट मैं यहाँ पे सिंपली स्पेसिफाई कर रहा हूँ टी एच कोलन ऑब्जेक्ट में, परफेक्ट है। उसके बाद क्योंकि हमें डेटा इमेज भेजनी है तो मैं यहाँ पे लिखूँगा इंक टाइप, और इंक टाइप में मैं यूज़ करूँगा multi part form, multi part, multi part slash form dash data, perfect है। एंड then हम लिखेंगे मेथड पोस्ट। क्यों? अब कोई पूछ रहा मेथड पोस्ट क्यों? क्योंकि हम लोग डेटा भेज रहे हैं, सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन होगी, कॉन्टैक्ट की डिटेल वगैरह होगी, तो इसलिए मेथड पोस्ट है। और इमेज भी भेज रहे हैं। फिर हम यहाँ पे एक्शन देंगे इसका टी एच कोलन एक्शन, क्योंकि हम लोग थैमली यूज़ कर रहे हैं तो इसलिए मैं टी एच कोलन एक्शन दूंगा। और एक्शन आपका बेसिकली वो होगा जहाँ पे आप डेटा भेजना चाहते हो, तो मैं लिखूंगा user slash process dash contact, ठीक है, परफेक्ट है। और आप चाहो मार्जिन वगैरह देना चाहो तो आप मार्जिन वगैरह दे सकते हो, क्लास भी लगा के इस फॉर्म पे। तो सपोज मैं यहाँ पे क्लास लगा देता हूँ एम टी टू, ठीक है। तो ये बेसिकली हमारा फॉर्म टैग कंप्लीट हो गया, M T A not M T A. तो बेसिकली हमारा फॉर्म कंप्लीट हो गया, form basically form tag complete हो गया और एट्रीब्यूट्स कंप्लीट हुए। अब यहाँ पे फील्ड्स देनी है। अब फील्ड्स में पहला फील्ड देना है फर्स्ट नेम का देना है। तो बेसिकली फर्स्ट नेम में फील्ड आप नॉर्मल भी दे सकते हो, बट यहाँ पे और बहुत सारी फील्ड्स हैं उनको भी आप यूज़ कर सकते हो।
जैसे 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 आपको जल्दबाजी एकदम ही नहीं करनी है, ठीक है। तो जैसे आप यूज़ कर सकते हो, ये इस तरीके से फील्ड्स यूज़ कर सकते हो, इस तरीके से फील्ड्स यूज़ कर सकते हो यूज़र नेम के लिए, ठीक है। तो ये वाली फील्ड आप यूज़ कर सकते हो, यहाँ पे जो इन्होंने लिखा हुआ यूज़र नेम ये रहा, ठीक है, जिसमें आपको लगाना होगा इनपुट ग्रुप, इनपुट ग्रुप वगैरह लगाना पड़ेगा, ठीक है। और भी देख लो, ये यूज़र नेम ये भी है, तो जिसके अंदर आपको input group, input group prepend ये सब चीज़ लगानी होगी। तो सिंपली इनपुट, <coughs> ठीक है, तो ये बेसिकली इस तरह के हम मैं बनाना चाह रहा हूँ। तो देखते हैं आके बनाते हैं। सबसे पहले आप कमेंट लगा के लिख दीजिए कि ये किस लिए है। तो ये बेसिकली फर्स्ट नेम के लिए फील्ड है, फर्स्ट नेम के लिए फील्ड है, फर्स्ट नेम के लिए फील्ड है। एंड then आपको डिप बनानी है इनपुट ग्रुप की। मैं लगूंगा div for input group, input dash group, ठीक है। एंड हम लोग क्या करेंगे, एक और डिप बनाएंगे इनपुट ग्रुप प्रीपेंड की। तो div input dash group dash prepend, ठीक है, प्रीपेंड, ठीक है। तो यहाँ इनपुट ग्रुप प्रीपेंड हो गया। अब इसके अंदर बेसिकली हमें इस इनपुट ग्रुप प्रीपेंड के अंदर बेसिकली मुझे आइकन बनाने हैं। तो आइकन के लिए एक डिव और चाहिए होगी, तो डिव और उसकी जो क्लास हम लोग लगाएंगे उसकी क्लास में यूज़ करूँगा input dash group dash text, ठीक है। और हल्का सा मार्जिन यहाँ पे दे दूंगा, मार्जिन राइट, राइट यूज़ कर लूँगा थ्री, ठीक है, परफेक्ट है। अब इसके अंदर बेसिकली हमें आइकन बनाना बताना है, तो मैं यहाँ लिखूंगा आई, फॉन्ट ऑसम का आई, और आई में जो मैं आइकन यूज़ करूँगा वो मैं यूज़ करूँगा प्लस का, तो मैं लिखूंगा F A F A dash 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 plus, तो शायद आई थिंक प्लस का आइकन आ जाएगा एक बार। और नीचे में इसके जस्ट नीचे इनपुट ग्रुप प्रीपेंड पहले के बाद यहाँ पे मैं फील्ड बनाऊंगा। तो फील्ड बनाने के लिए सिंपली आपको क्या यूज़ करना है, इनपुट, और इनपुट के अंदर टाइप टेक्स्ट यूज़ करना है, परफेक्ट है। आप चाहो तो आईडी दे दो, आईडी दे दो, अगर चाहो तो आप आईडी दे सकते हो। आईडी अगर नहीं चाहते हो तो आप आईडी मत दो, आईडी बेसिकली नेम है या फर्स्ट <coughs> नेम है। उसके बाद आप नेम तो इंपॉर्टेंट है, नेम आपको वही देना है जो नाम आपने अपने कॉन्टैक्ट्स में दिया है। तो नेम का नाम नेम ही है, तो यहाँ पे मैं नेम यूज़ करूँगा, तो आप यहाँ पे <coughs> नेम यूज़ कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद आप प्लेस होल्डर यूज़ कर लीजिए, मैं प्लेस होल्डर यूज़ करूँगा और मैं लिखूँगा enter name here, enter name here, ठीक है, परफेक्ट है। और क्लास में यूज़ करूँगा यहाँ पे form control, form dash control. अब मुझे चीज़ें प्रैक्टिस से हो गई हैं तो इसीलिए मैंने एक ही बार में सब कुछ कर दिया। हो सकता है आप जब करो तो थोड़ा सा टाइम लगे। अब मैं रिफ्रेश मारता हूँ तो आप देखोगे मतलब ठीक ठाक यहाँ पे देखोगे आपका ये बना हुआ है और यहाँ पे प्लस का आइकन आ गया और एंटर नेम here आ गया और ऐड कॉन्टैक्ट भी आ गया। आप चाहो तो इसके ऊपर चीज़ें लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। ऐड कॉन्टैक्ट पे क्लिक करोगे तो आपका ऐड कॉन्टैक्ट का फॉर्म आ जाएगा। अब देखो यहाँ पे राइट साइड से हल्का सा राइट साइड से देखो वाइट कलर का एकदम उधर चिपका हुआ है, तो आप क्या कर सकते हो, आप यहाँ पे मार्जिन कार्ड में मार्जिन राइट भी दे सकते हो, आपकी मर्जी। जैसे आप चाहते हो कि भैया कार्ड में मार्जिन राइट देना, तो आप यहाँ पे देखो कार्ड यूज़ किया आपने, कहाँ पे यूज़ किया कार्ड, कहाँ पे यूज़ किया है कार्ड, ये रहा। इसमें आप मार्जिन राइट यूज़ करो थ्री का, ठीक है। तो आप देखोगे कार्ड हल्का, ये देखिए अब परफेक्ट लग रहा होगा। आप और चाहो और दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो ये सब टोटली आपकी मर्जी है, आई थिंक समझ गए। तो आई थिंक आप समझ गए होगे, ये बढ़िया लग रहा है यहाँ पे हमारा, ये चीज़ लग रही है, ये चीज़ लग रही है। इसको आप एक में भी चिपका सकते हो। एक में भी चिपकाने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको जहाँ पे मार्जिन राइट हम लोगों ने दिया है ना, ये देखिए मार्जिन राइट थ्री दिया है, इसको आप हटा दो तो ये एक में चिपका आएगा। जो आपका आइकन है वो चिपका हुआ आएगा आपके फील्ड से, देखिएगा ये देखिए ये फील्ड से और आपका आइकन चिपका हुआ, तो ये परफेक्ट लग रहा है तो आप ऐसे यूज़ करो। अगर ये परफेक्ट नहीं लग रहा है तो आप ऐसे मत यूज़ करो। आई थिंक समझ रहे हो। और हल्का आप अगर आपको देना है तो आप और भी दे सकते हो, राइट कार्ड पे अपना राइट मार्जिन दे सकते हो। आई थिंक जैसा आपको सही लगे वो कर सकते हो, मेरे लिए परफेक्ट लग रहा है। अब दूसरी फील्ड हमें क्या बनानी है भाई, देख लेते हैं, देख लेते हैं। दूसरी फील्ड हमें बनानी है कॉन्टैक्ट में जाके देखो सेकंड नेम की। तो अब आई थिंक समझ में आ क्या होगा दूसरी फील्ड कैसे बनाओगे, कैसे बनाओगे भाई। सिंपल आप अपने ऐड कॉन्टैक्ट्स में आ जाओगे। यहाँ पे फर्स्ट नेम वाली फील्ड यहाँ से स्टार्ट हुई है, यहाँ पे खत्म हुई है, दैट मीन्स यहाँ से हमारी सेकंड नेम वाली चीज़ स्टार्ट होगी। तो मैं लिख देता हूँ सेकंड नेम एंड सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ से लेके यहाँ तक का कॉपी करना है एंड सिंपली हम लोग यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। परफेक्ट है, सब कुछ चेंज है। क्या से, क्या चेंज करना है उसको आप देख ध्यान से देख लीजिएगा, क्या चेंज करना है क्या चेंज नहीं करना है, ठीक है। तब देखिए आईडी चेंज कर देते हैं यहाँ पे, second name and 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 name important है, तो नेम में हम दे देंगे सेकंड नेम। ये नेम वही होना चाहिए जो आपने यहाँ पे दिया है अपने कॉन्टैक्ट में, सेकंड नेम। तो आई थिंक मेरा सेम है, कोई दिक्कत नहीं। और आइकन चेंज करना चाहे और तो मैं चेंज कर दूंगा यहाँ पे एफ ए प्लस डैश, मैं करूँगा ऑल्ट, ठीक है। इससे क्या होगा देखिएगा, आ जाते हैं और रिफ्रेश मारते हैं। सो आप देखोगे एक फील्ड और बन गई। और ऑल्ट का तो कोई आइकन ही नहीं आ रहा भाई, ऑल्ट का तो कोई आइकन नहीं आ रहा। तो यहाँ पे एफ ए एस करके देखते हैं। ये सब मैं नेट से देखा हूँ, अब चीज़ें करते करते याद हो गई तो कोई दिक्कत नहीं। सो अब <coughs> एफ ए एस पे भी कोई नहीं आ रहा है, सो देखते हैं क्यों नहीं आ रहा है। F A S, F A S, F A S, F A, ठीक है, इसको यूज़र कर देते हैं, एफ ए यूज़र ऑल्ट, ठीक है, सेव मारते हैं एंड रिफ्रेश मारते हैं, परफेक्ट है। और हल्का सा आप हम्म, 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 हल्का सा आप क्या दे सकते हो, मार्जिन टॉप दे सकते हो इनपुट ग्रुप में, एम टी थ्री दे सकते हो। इससे क्या होगा, मार्जिन इस वाली फील्ड के ऊपर हल्का सा मार्जिन आ जाएगा, सो अच्छा लगेगा। ये देखिए हल्का सा मार्जिन आ गया तो अच्छा लगेगा। अब यहाँ पे आप प्लेस होल्डर भी चेंज कर सकते हो, टोटली आप, आपकी मर्जी, ठीक है। प्लेस होल्डर आप चेंज कर सकते हो। दैट मीन्स कैसे चेंज करना है, देखिए जो प्लेस होल्डर आपने यहाँ लगाया था ना, ये वाला, ये वाला, ठीक है, एंटर नेम यहाँ लिखते हैं, एंटर सेकेंड या एंटर निक नेम लिख देते हैं, enter nick name here, enter nick name here and save कर देते हैं एंड देन रिफ्रेश कर देते हैं। परफेक्ट है। तो दो फील्ड्स बनकर रेडी हो गई। अब बेसिकली हमें फ़ोन की फील्ड बनानी है, या ये सब चीज़ आप पे डिपेंड है, ठीक है। मैं बस बना रहा हूँ, ये सब कुछ आप पे डिपेंड है किसकी फील्ड बनाना चाह रहे हो। इसी ऑर्डर में लेते हैं, वर्क या ईमेल फ़ोन या ईमेल फ़ोन, आपकी फील्ड जिस जैसे भी बनाई आप बना सकते हो, ठीक है। इस हिसाब से बना सकते हैं, ऑर्डर इसका इधर उधर भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। आप फ़ोन की बनाना चाहो तो फ़ोन की बना लो, फ़ोन की एग्जैक्टली वैसे ही बनेगी।
आ जाते हैं अपने इसमें। एंड अब बन ही गया तो अब कोई दिक्कत नहीं, अब यहाँ से लेकर कॉपी कर लो यहाँ तक का, ठीक है। एंड सिंपली यहाँ पे कमेंट लगा के लिख दो, ये है फ़ोन की फील्ड, ठीक है। सो आप यहाँ पे कमेंट लगा लिख दो दिस इज़ फ़ोन फील्ड. यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं फ़ोन फील्ड और पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। देख लेते हैं क्या क्या है। अब नंबर आइकन दूसरा यूज़ कर लेते हैं, आइकन यूज़ कर लेते हैं F A F A phone का, ठीक है। यहाँ पे मैं फ़ोन का यूज़ कर लूँगा, F A F A dash phone, ठीक है। एंड एंड इनपुट टाइप यहाँ पे मैं नंबर यूज़ कर लूँगा एंड आईडी मैं दे दूँगा यहाँ पे फ़ोन। और ये जो नेम है, ये नेम को आपको चेक करना पड़ेगा। कहाँ से चेक करना पड़ेगा? ये जो नेम है वो चेक करना पड़ेगा आपके कॉन्टैक्ट से। तो फ़ोन है, परफेक्ट है, इसको फ़ोन देना है। तो यहाँ पे मैं क्या दे दूँगा, यहाँ पे मैं दे दूँगा फ़ोन, प्लेस होल्डर में लिख दूंगा enter phone here, enter phone number here, phone number here, phone number here, ठीक है, परफेक्ट है। तो ये फ़ोन के लिए बन गया। इसी हिसाब से अब जब फ़ोन हो गया तो अब ऐसी बात क्या बचा, ईमेल बचा, तो ईमेल के लिए बना लेते हैं, ठीक है, ईमेल के लिए बना लेते हैं। तो यहाँ पे हम लोग का ये यहाँ से स्टार्ट हुआ था, यहाँ पे, और यहाँ पे कमेंट लगा के आप लिख दो, ये जो बेसिकली है वो ईमेल फील्ड है, ईमेल फील्ड है, पेस्ट मार दो, ठीक है। इनपुट सब कुछ सही है। यहाँ पे टेक्स्ट ईमेल कर दो, वैलिडेशन वगैरह आप लगा ही लोगे, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, यहाँ पे हम लोग आइकन तो मेरे पास ईमेल का यूज़ कर सकते हो, अदरवाइज़ आप यहाँ पे एक डिव यूज़ कर सकते हो। और टेक्स्ट में आप सिंपली यहाँ पे एट द रेट लिख दो, बस एट द रेट आ जाएगा वहाँ पे। इनपुट ग्रुप प्रीपेड में तो आपका एट द रेट आ जाएगा ईमेल में अपने आप, ठीक है। और आईडी में आप यहाँ पे ईमेल यूज़ कर लो, और नेम में तो आप यहाँ पे चेक कर लो आपको क्या लिखना है, तो ईमेल लिखना है तो हम लोग यहाँ पे आ जाएंगे और यहाँ पे यूज़ कर लेंगे ईमेल, ठीक है। तो ये नेम बहुत इंपॉर्टेंट है। और यहाँ लिख देते हैं एंटर योर मेल here या enter email here. Form control ठीक ही है, परफेक्ट है। नेक्स्ट वर्क के लिए भी बना लेते हैं, तो ये फील्ड कहाँ से खत्म हुई, यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ पे लिख देते हैं, कमेंट लगाते हैं और यहाँ पे लिख देते हैं वर्क फील्ड, वर्क फील्ड, ठीक है, पेस्ट मार देते हैं। क्या काम करते हो, ज़्यादा बड़े में मत स्पेसिफाई करो, पोजीशन स्पेसिफाई कर सकते हो, ठीक है। सो वर्क में बेसिकली मैं यहाँ पे आइकन जो यूज़ करूँगा वो खतरनाक आइकन यूज़ करूँगा। कौन सा आइकन यूज़ करूँगा, एफ ए एफ ए, और मैं यूज़ करूँगा ब्रीफ केस, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख दूँगा ब्रीफ केस, ब्रीफ केस, ठीक है। और बाकी तो सब कुछ ठीक ही है, टेक्स्ट, ठीक है। आईडी आप लिख लो यहाँ पे, वर्क है ये, एंड नेम भी आपका वर्क है, and place holder enter your work here, enter your work here, enter work here. आप क्या काम करते हो, दैट्स इट। एंड देन हम लोग यूज़ करेंगे डिस्क्रिप्शन, ठीक है। <coughs> तो डिस्क्रिप्शन में बेसिकली हमको टेक्स्ट एरिया यूज़ करनी है, तो ये बेसिकली हमारा आ जाएगा, ये जो फील्ड होगा वो डिस्क्रिप्शन का होगा। तो आप बहुत आसानी से यहाँ पे लिख दो, और यहाँ पे यूज़र, ये कॉन्टैक्ट डिस्क्रिप्शन है, ये कॉन्टैक्ट डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन, ठीक है। तो कैसे करना है आपको, सिंपली डिव लगाना है, ये थोड़ा सा चेंज कर देते हैं, फॉर्म ग्रुप यूज़ कर लेते हैं, मार्जिन एम टी थ्री यूज़ करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे बेसिकली मैं यूज़ करूँगा टेक्स्ट एरिया, ठीक है। टेक्स्ट एरिया में नेम जो होगा वो तो डिस्क्रिप्शन होगा, जो नाम आपने यहाँ पे दिया होगा, ठीक है। ये देखिए इमेज के लिए भी बाद में बनाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन आ जाएगा, आईडी आप डिस्क्रिप्शन दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, डिस्क्रिप्शन <coughs> कॉल ऑल सब कुछ ठीक है। कॉल कॉलम तो अपने आप से ऑटोमेटिक आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, जितना इसका पेरेंट की विड्थ हो गया। और रो ट्वेंटी दे देते हैं, रो ट्वेंटी देते हैं बस। और यहाँ पे क्लास यूज़ करेंगे हम लोग, क्लास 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 ऑलरेडी लिखा तो नहीं, नहीं लिखा है, यहाँ पे यूज़ कर लेते हैं फॉर्म डैश कंट्रोल, ठीक है। एंड नेम आ ही गया बस, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं। आप चाहो तो यहाँ पे प्लेस होल्डर यूज़ कर सकते हो, here place holder यहाँ पे लिखते हैं enter your, here enter contact description, enter your contact description, ठीक है। सेव कर लेते हैं एंड ट्राई टू रिफ्रेश, हम रिफ्रेश करने की कोशिश करेंगे एंड बूम, ठीक है। सो एकदम बहुत बढ़िया सब कुछ रेडी हो गया, ठीक है। ये हमारा होम पेज है, ऐड कॉन्टैक्ट पे जाओगे तो आपका ऐड कॉन्टैक्ट बढ़िया दिखेगा। और यहाँ पे देखोगे एक चीज़ और नोटिस करने वाली बात है, नोटिस करने वाली बात है कि ये जो आपका है ये फिक्स्ड है, ये जो आपका है वो क्या है, वो फिक्स्ड है, और ये चीज़ है वो पूरी की पूरी बढ़ रही है। अगर हमारा ये नैब बार भी ऊपर का फिक्स हो जाए तो मतलब बढ़िया हो जाएगा, तब तो कोई दिक्कत ही नहीं। तो नैब बार कैसे फिक्स करते हैं, आप यहाँ पे जाओगे तो आपको मिल जाएगा। यहाँ पे नैब बार, नैब बार में आपको फिक्स कैसे करना है आप यहाँ पे देख सकते हो। तो आप यहाँ पे देखोगे तो प्लेसमेंट में यहाँ पे आ जाएगा। अगर आपको देखो डिफॉल्ट है टॉप पे फिक्स करना है तो आपको यूज़ करना पड़ेगा फिक्स्ड टॉप। तो आप अपने नैब बार में सिंपली फिक्स टॉप लगा दो बस। तो हम लोग बेस में आते हैं और नैब बार को ढूंढते हैं, भैया ढूंढना तो पड़ता है, और यहाँ पे लिख देते हैं फिक्स टॉप। तो मैं यहाँ पे सिंपली फिक्स्ड टॉप, ठीक है। तो आपका ये चीज़ भी फिक्स्ड हो जाएगी। हाँ ठीक है, ये चीज़ भी फिक्स हो गई, ठीक है। कौन सी चीज़ फिक्स हो गई आपकी, ये चीज़ फिक्स हो गई। और हल्का सा जब फिक्स हो गई तो ऑब्वियस ही बात है ये अपनी जगह पे आ गई, तो हल्का सा इसमें पैडिंग देना और पड़ेगा अपने, आपके किसमें पैडिंग देना पड़ेगा, आपके स्नैप बार में पैडिंग देना पड़ेगा, या नैप बार में ही क्यों पैडिंग देना पड़ेगा, आपके पूरे के पूरे ये वाला कंटेंट भी तो इतना जगह मतलब अपने आप इसके ऊपर आ गया और ये सारा कंटेंट उसके नीचे चला गया। तो एक सेकंड एक काम करते हैं, बेस में जो हम लोग यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं ना, बेस में जो हम लोग का ये वाला एरिया है, कौन सा area, side bar, side bar और साथ ही साथ में हमारा या साइड बार पे हम लोग हल्का सा एम टी मार्जिन टॉप फाइव दे देते हैं, मार्जिन टॉप फाइव दे देते हैं, साइड बार हल्का सा टॉप, टॉप से मार्जिन फाइव ले लेगा, फाइव यूनिट, और कंटेंट पे भी एम टी और यहाँ पे फाइव दे देते हैं, ठीक है। रिफ्रेश करते हैं, देखते हैं, तो बहुत हो गया, फाइव बहुत हो गया, इसको थ्री कर देते हैं, ठीक है। और इसको, इसको भी इसको भी क्या कर देते हैं, थ्री है ये, साइड बार पे भी लगा देते हैं थ्री, <coughs> ठीक है। तो थ्री थ्री नहीं फोर मारते हैं, फोर एंड इस पर भी फोर, ठीक है, इस पर भी फोर, तो ये तो ठीक है। एंड uh, आपके कंटेंट पे और हो जाना चाहिए, शायद पाँच देते हैं कॉन्टैक्ट, कॉन्टैक्ट का हल्का फाइव दे देते हैं। कॉन्टैक्ट बढ़ा रहे हैं तो ये भी मार्जिन टॉप से बढ़ रहा है, मार्जिन टॉप से बढ़ रहा है, ठीक है। इसमें तीन कर देते हैं हल्का सा, हाँ ठीक है। और इसको आप और कर सकते हो, दो कर सकते हो, हम्म परफेक्ट है, अब सही है। सो अब ये मूवमेंट नहीं होगी क्योंकि हम लोग हम लोग का बार क्या हो गया, फिक्स हो गया। तो आप चाहे होम पे रहो कोई दिक्कत नहीं, परफेक्ट है। एंड आप चाहे ऐड कॉन्टैक्ट पे आओगे तब भी कोई दिक्कत नहीं, आप यहाँ पे अपने कॉन्टैक्ट्स को ऐड कर सकते हो, डिटेल डाल सकते हो। सो आई थिंक, और अगर आप स्मॉल स्क्रीन पर होगे तब तो कोई दिक्कत ही नहीं होगी। आप देखोगे आपका आ, अच्छा एक दो चीज़ और करनी पड़ेगी भाई, आपका जो ये आ रहा है कार्ड आ रहा है वो ऑब्वियस सी बात है इसका जेड इंडेक्स ज़्यादा है, तो हम लोग को क्या करना पड़ेगा, अपने साइड बार का जेड इंडेक्स भी बढ़ाना पड़ेगा। उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सी एस एस में जाना पड़ेगा एंड साइड बार का जेड इंडेक्स इंक्रीज कर देना होगा। तो आ जाते हैं साइड सी एस एस में और यहाँ पे साइड बार का जो सी एस एस है, तो साइड बार का जो सी एस एस है इसमें जेड इंडेक्स प्रॉपर्टी इंक्लूड कर देते हैं, इंडेक्स, और इसका हम लोग बहुत ज़्यादा कर देते हैं, सबसे टॉप पे रहे, ठीक है। तो इसको हम लोग सबसे टॉप पे भेजेंगे, हाँ परफेक्ट है, एकदम टॉप पे आ गया, कोई दिक्कत नहीं। सो आई थिंक आप समझ पा रहे होगे। इस तरीके से वेबसाइट्स आप क्या करोगे, बनाओगे और परफेक्ट है। तो हमारा देखो ऐड कॉन्टैक्ट पे परफेक्टली हमारा अपना ऐड कॉन्टैक्ट वाला फॉर्म दिख रहा है। और अगर आप चाहते हो कि भैया ये हमारा फॉर्म कुछ ज़्यादा बड़ा है, सो आप अपने ऐड contact form पे जहाँ पे आपने देखो, जहाँ पे आपने टेन दिया है इसको आप एट कर सकते हो एंड आप इसको टू शिफ्ट कर सकते हो, तो आपका फॉर्म हल्का सा छोटा हो जाएगा। ये देखिए हल्का सा फॉर्म छोटा हो गया। और इसको भी आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो या कार्ड को छोटा कर सकते हो, ये टोटली आप पे है, सब कुछ आप पे है कि कैसे करना है, ठीक है, कैसे आपको डिज़ाइन वगैरह बनानी है। मुझे तो लगता है ये परफेक्ट चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, ठीक है। हेड कॉन्टैक्ट में लास्ट चीज़ हमें इमेज के लिए भी बनानी है, इमेज के लिए बनानी है, तो हम लोग क्या करेंगे, आ जाएंगे यहाँ और आई थिंक ये थोड़ा सा बड़ा है, इसका क्या बड़ा है, इसका बड़ा हुआ है, रो बड़ा है, तो मैं रो ट्वेंटी की जगह टेन कर देता हूँ, ठीक है, टेन कर देता हूँ, हाँ आप ठीक है। और एक बना लेते हैं हम लोग इमेज के लिए फील्ड, तो हम लोग इमेज के लिए फील्ड बना लेते हैं। तो इमेज के लिए बनाएंगे इसी के जस्ट बाद यहाँ पे हमें लिख देते हैं, लिख देते हैं image field, image contact image, contact image, और इसमें भी हम लोग लिखेंगे डिफ क्लास में दूंगा डिफ क्लास तो दूंगा डिफ, और एक क्लास को ही देते हैं कस्टम फाइल, कस्टम फाइल, ठीक है। और फाइल ऑब्वियसली बात है, फाइल हम यहाँ क्या लिखेंगे, इनपुट में टाइप आपको फाइल लिखना है और नेम देना है, नेम इंपॉर्टेंट है तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा प्रोफाइल इमेज, ठीक है। सेव कर दीजिए, आपका एक इमेज भी आ जाएगा। देखिए आपका इमेज भी आ गया। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, सातों फील्ड हो गई। बस हमें एक लास्ट में बनाना है ऐड कॉन्टैक्ट की बटन, तो हम लोग <coughs> यहाँ पे आएंगे, फॉर्म के अंदर ही बनाइएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे डिव लिखूंगा, एक कंटेनर लगा दूंगा, इससे आसानी से आप सेंटर पे कर पाओगे, ठीक है। और यहाँ पे हम डिव बनाएंगे, तो सॉरी बटन बनाएंगे, बटन <coughs> बटन, और बटन पे मैं लिखूंगा ऐड कॉन्टैक्ट या सेव, सेव कॉन्टैक्ट, और क्लास देना बहुत ज़रूरी है, तो मैं लिखूंगा क्लास में मैं लिखूंगा बी टी एन डैश या B T N, B T N dash outline, outline dash primary, save कर देते हैं एंड हम रिफ्रेश करेंगे। सो आप देखोगे सेव। इसको सेंटर पे करने के लिए बहुत आसान है, तरीका क्या है, तरीका वही है, आप कंटेनर पे आइए और यहाँ पे मार दीजिए text dash centre and save कर दीजिए, एंड then आप फिर से रिफ्रेश करिए। सो आप देखो, देखोगे ये देखिए परफेक्ट है और आपका फॉर्म बढ़िया चल रहा है। और आप इसको क्या कर सकते हो, फुल स्क्रीन पे कर सकते हो और अपने हिसाब से ऐड करने के बाद, ठीक है। सो आई थिंक समझ पा रहे होगे। अच्छा, हल्का सा मैंने मार्जिन राइट इसमें राइट दे दिया था, और अगर आप इसको फुल स्क्रीन पे कर दो तो देखो मार्जिन राइट नहीं है, तो आप यहाँ पे इसको मैनेज कर सकते हो। कार्ड में मैंने देखो मार्जिन राइट लगाया हुआ था ना, ये मार्जिन लेफ्ट भी लगा दो, एम एल कम से कम टू लगा दो, उस पर थ्री लगाया था तो मैंने, तो ये हल्का सा हाँ इधर से है, लेकिन जब आप इसको छोटी स्क्रीन पे करोगे तब भी तो इधर से भी है, या थ्री लगा दो, कोई दिक्कत नहीं, ये सब चलता रहेगा, ठीक है। हाँ तो परफेक्ट है। और इसको जब आप इस पर करोगे तो परफेक्टली बीच में दिखेगा, एंड then आप इस तरह कर सकते हो। साथ ही में अगर आप मोबाइल स्क्रीन पे देखोगे, सो एक बार मैं रिफ्रेश मारता हूँ, बाय डिफ़ॉल्ट हाइड हाइड होगा, या बाय डिफ़ॉल्ट तो हमारा होम दिखेगा, ठीक है। एंड आप यहाँ से जा करके आप अपने ऐड कॉन्टैक्ट पे क्लिक करोगे, सो आपका ऐड कॉन्टैक्ट का यहाँ पे फॉर्म आ जाएगा। फॉर्म रेडी है। अब हम लोगों ने, मैंने यहाँ पे यूज़ किया था एक एडिटर जिसका नाम है tiny, tiny text editor. Next video में बताऊंगा कैसे आप टाइनी टेक्स्ट एडिटर यहाँ पे लगाओगे, हालांकि उसको तो मैं बाद एक वीडियो अलग से सेपरेट बना दूंगा, ठीक है। उसको रिच एडिटर बोलते हैं, H T M L, rich H T M L editor. So perfectly यहाँ पे आप देखो एकदम परफेक्टली काम हो रहा है हम लोग का। ऐड contact form एकदम रेडी है। आप चाहो तो यहाँ पे आप एक आइकन भी दे सकते हो नेट से डाउनलोड करके, या फिर हम लोग का इतना काफ़ी है, बे, बे, बेस्ट है, बेस्ट है, ठीक है। सो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो contact form बढ़िया बन गया। और जो हम लोग का जो एक डिज़ाइन है ना, एक पर्टिकुलर कह सकते हो, जो हम लोगों ने एक बेसिक टेम्पलेट बना लिया है, उस हिसाब से अब हम लोग क्या कर सकते हैं, अब हम लोग सारा काम हम लोग का आसान हो गया।
आसान हो, आसान होने का मतलब सिंपली मतलब सारा काम आसान हो गया। अब हमें वही चीज़ फॉलो करनी है ऐड कॉन्टैक्ट के लिए भी, जब शो करना होगा तब भी, उसके लिए भी, होम के लिए भी, प्रोफाइल के लिए भी। अब हमें बेसिकली कंट्रोलर में हैंडलर बनाने हैं और हैंडलर के बाद हमें यहाँ पे फॉर्म का पेजेस बनाने हैं। दैट्स इट. सेटिंग्स में भी वही काम हमें सिंपली करना है। आई थिंक आप समझ पा रहे हो कि मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। कोई यहाँ पे आप बढ़िया होम पेज बना दो, ऐड कॉन्टैक्ट पेज बना दो, फिर आप व्यू व्यू कॉन्टैक्ट्स वाला भी हम लोग दिखाएंगे, उसमें पेजिनेशन वगैरह भी हम लोग देखेंगे। तो काफ़ी चीज़ें हम लोग सीखने वाले हैं। अगर आप चाहते हो तो लॉग आउट कर दो। अब लॉग आउट हो गया तो कोई भी पेज नहीं एक्सेस कर पाएगा बंदा। देखो कैसे, अगर यहाँ पे आप यूज़र के बाद इंडेक्स एक्सेस करोगे तो ऑब्वियसली बात लॉगिन पेज पे आ जाओगे। और साथ ही साथ में अगर आप ऐड contact form भी एक्सेस करोगे, user slash add dash contact, तो भी नहीं एक्सेस कर पाओगे, कोई लॉगिन तो है ही नहीं बंदा, तो फिर से लॉगिन पे आएगा। इसका मतलब ऐसा नहीं सिर्फ एक ही पेज हमारा क्या है प्रोटेक्टेड है, हमारे सारे पेजेस प्रोटेक्टेड हैं। क्यों? क्योंकि हमने सिर्फ <coughs> यूज़र पे ही लगा दिया है कि अगर जितने यूआरएल यूज़र से ही स्टार्ट होंगे सारे यूआरएल क्या हैं, प्रोटेक्टेड हैं। तो कॉन्टैक्ट पे भी तो देखो यूज़र से ही स्टार्ट है ऐड कॉन्टैक्ट। आई थिंक समझ में आ रहा होगा मैं क्या कर रहा हूँ। चलो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इस पे इसको हम लोग डेटाबेस में ऐड करेंगे एंड प्रॉपर यहाँ पे एक मैसेज दिखाएंगे कि भैया आप ऐड कर सकते हो और भी चीज़ें। और अगर आपका एक असाइनमेंट रहेगा भाई इस पर आप वैलिडेशन लगा के मुझे बताओ। ये वीडियो काफ़ी लंबी हो गई, हालांकि मैंने बहुत सारी चीज़ें आपको समझाई, स्टेप बाय स्टेप फॉर्म को क्रिएट करना सिखाया, और हम लोगों ने ये वाला बार तो बढ़िया बना ही लिया था। चलो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में, जिसमें हम लोग क्या करेंगे, इसका बैकएंड की कोडिंग करेंगे। और अगर आपको कोई दिक्कत है तो आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। Source Code में Source Code भी डाउनलोड कर सकते हो, वेबसाइट अब यूज़ करो वहाँ पे। अब अगर only java tech dot com कहीं भी है तो उसको आप हटा दो, वहाँ पे आप learn code with Durgesh dot com use करो, वो वेबसाइट चल रही है। सो आई थिंक आप कैपेबल होगे, आप डाउनलोड कर सकोगे। कोई दिक्कत है तो आप ग्रुप पे, टेलीग्राम ग्रुप पे पूछे, वहाँ पे आपका डाउट सॉल्व हो जाएगा। या मुझे आप डीएम कर सकते हो, मैसेजेस भी मैं बहुत लोग के रिप्लाई करता हूँ। चलो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और चैनल सब्सक्राइब करना, वीडियो शेयर करना मत भूलिएगा। Bye bye.